हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to online GYAN BY ANAND। तो मेरे उत्तराखंड के प्यारे साथियों, चलिए सुबह का साढ़े आठ बज चुका है। उत्तराखंड सामान्य ज्ञान की हमारी जो डेली एमसीक्यूज प्रैक्टिस सेट आ रही है, आगामी परीक्षाएं जो पुलिस कांस्टेबल, फॉरेस्ट गार्ड, पटवारी, लेखपाल के हैं, उस पर आधारित आप लोग जरूर सॉल्व करें साथियों। इस सीरीज के पहले के पार्ट आपको देखने हैं, लिंक वीडियो देर के पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं।
चलिए बिना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
कॉपी पेन आपके हाथ में होनी चाहिए, पाँच सेकंड का आपको समय मिलेगा, खुद से सॉल्व करने का प्रयास करें। उत्तर और फैक्ट हमारे यहाँ से आपको बताया जाएगा। पहला सवाल, कार्तिकेयपुर राजवंश के अभिलेखों की जो लिपि मिली थी वो किस लिपि में उनके द्वारा अपने अभिलेख को स्थापित किया गया था? तो कार्तिकेयपुर वंश के जो हमें अभिलेख मिले वो किस लिपि में मिले? चार ऑप्शन है, देवनागरी, कैथी लिपि और गुरुमुखी लिपि और कुटिला लिपि। साथियों राइट आंसर है इसका कुटिला लिपि। जो कार्तिकेयपुर राजवंश के अभिलेख हमें मिले उसकी जो लिपि उसमें पाई गई वो कुटिला लिपि। ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। दूसरा सवाल, कुमाऊं के इतिहास में कुमाऊं और गढ़वाल की गद्दी पर बैठने वाला एकमात्र शासक कौन था? साथियों कुमाऊं के इतिहास में कुमाऊं और गढ़वाल की राजगद्दी पर बैठा एकमात्र शासक आपको बताना है। क ऑप्शन है प्रताप शाह, ख ऑप्शन है प्रद्युमन शाह, ग ऑप्शन है सुदर्शन शाह, घ है इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन में से आपको सही उत्तर चूज करना है। सही उत्तर है साथियों प्रद्युमन शाह, ऑप्शन नंबर ख। मेरे प्यारे मित्रों, गोरखों ने जब साथियों यहाँ पर आक्रमण किया हुआ था तो उससे पहले हमारे कुमाऊं और गढ़वाल के राज सिंहासन पर प्रद्युमन शाह कायम थे। आपको पता होगा गोरखों ने अंततः इनको पराजित किया था खुड़बुड़ा युद्ध में जो चौदह मई अठारह सौ चार को हुआ था। इससे आप लोग सभी लोग अवगत हो। और जो हमारे प्रद्युमन शाह थे पंवार वंश के चौवनवे शासक थे जो कुमाऊं और गढ़वाल के दोनों राजगद्दी पर बैठे हुए थे। जब कुमाऊं की राजगद्दी में बैठे हुए थे इनका नाम प्रद्युमन चंद रखा गया था, क्योंकि चंद वंश का शासन वहां पे हुआ था। गोरखों ने आक्रमण किया, सभी आपने इतिहास में पढ़ा है। तो कुमाऊं और गढ़वाल की राजगद्दी पर बैठा था प्रद्युमन शाह। तीसरा सवाल, कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक किस चंद शासक को कहा जाता है? तो कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक कहा जाता है किस चंद शासक को? ऑप्शन नंबर क है कल्याण चंद, ख है रुद्रचंद, ग है देवीचंद, घ इनमें से कोई नहीं। साथियों कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक कहा जाता है किन चंद शासक को? ऑप्शन नंबर ग देवीचंद को। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनके द्वारा एक मुस्लिम दाऊद खां को अपना सेनापति बनाया गया था, तो इसीलिए इनको मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। अगला सवाल, किस चंद शासक को अनपढ़ शासक कहा जाता है? तो वह चंद शासक आपको बताना है जिसको अनपढ़ शासक की संज्ञा दी गई। क कल्याण चंद, ख रुद्रचंद, ग है देवीचंद, इनमें से कोई नहीं। साथियों वह चंद शासक जिसको अनपढ़ शासक कहा जाता था वह है हमारा कल्याण चंद। ऑप्शन नंबर क इसका सही उत्तर है। क्यों कहा जाता था साथियों? क्योंकि जब यह यहाँ पर नेपाल से लाया गया था राजगद्दी में बैठाने के लिए, वह उस समय नेपाल में एक मजदूरी का कार्य करता था, तो वहां से मजदूरी का कार्य करता था, इसको यहाँ पर लाकर गद्दी पर बैठा दिया गया था, तो इसीलिए इसको अनपढ़ शासक उस समय कहा जाता था। पांचवा सवाल, गढ़वाल का अशोक कहा जाता है, तो किस शासक को गढ़वाल का अशोक कहा जाता है? ऑप्शन नंबर क जयपाल, ख है बलभद्र शाह, ग है रानी कर्णावती, घ है इनमें से कोई नहीं। साथियों गढ़वो गढ़वाल का अशोक कहा जाता है हमारा ऑप्शन क अजयपाल, क्योंकि बावन गढ़ों को इनके द्वारा विजित किया गया था, तो इसीलिए इनको गढ़वाल में अशोक की संज्ञा दी गई, क्योंकि इनके द्वारा बड़े बड़े जो छोटे छोटे राजा थे, बड़े बड़े राजाओं के जो गढ़ों के मालिक थे, उनको हराकर बावन गढ़ों को विजित किया था गढ़वाल में, तो इसीलिए गढ़ों का एकीकरण भी इनको गढ़पाल भी कहा जाता है। तो अजय पाल को गढ़वाल का अशोक कहा गया है। मेरे प्यारे मित्रों, आपको पता होना चाहिए राना रानी कर्णावती को हम नाकटी रानी के रूप में भी जानते हैं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। छठा सवाल, सरकारी खजानों हेतु डबल लॉग व्यवस्था करने वाला कमिश्नर कौन था? तो सरकारी खजाने हेतु डबल लॉग व्यवस्था करने वाला जो कमिश्नर था आपको बताना है। ऑप्शन नंबर क है ई गार्डनर, ख है ट्रेल, रैमजे एंड इनमें से कोई नहीं। तो सरकारी खजाने हेतु डबल लॉग व्यवस्था शुरू की थी कमिश्नर ट्रेल के द्वारा, ऑप्शन नंबर ख। साथियों कमिश्नर ट्रेल हमारा दूसरे नंबर का कमिश्नर था, आपको पता है पहला जो कमिश्नर था हमारा ई गार्डनर था, जो 1815 में बना, 1816 में हमारा कमिश्नर बना कौन? कमिश्नर ट्रेल। साथियों तो कमिश्नर ट्रेल ने 1824 में सरकारी खजाने हेतु डबल लॉग व्यवस्था शुरू की थी, इसलिए ऑप्शन नंबर ख इसका सही उत्तर है। सातवां सवाल, तराई इंप्रूवमेंट फंड कब स्थापित किया गया था? ऑप्शन नंबर आपके ये रहे। तराई इंप्रूवमेंट फंड कब स्थापित किया गया था? चार ऑप्शन है, क है 1825, ख है 1826, ग है 1824, ग इनमें से कोई नहीं। तो तराई इंप्रूवमेंट फंड स्थापित किया गया था साथियों अठारह सौ तिरासी ईस्वी में, यानी इनमें से कोई नहीं इसका सही उत्तर होगा। आपको मालूम होना चाहिए तराई इंप्रूवमेंट फंड कब स्थापित किया गया था, अठारह सौ तिरासी ईस्वी में। क्यों किया गया था? क्योंकि तराई इंप्रूवमेंट फंड का जो उद्देश्य था भाबर विकास हेतु यह फंड स्थापित किया गया था। साथ ही अठारह सौ तिरासी में कमिश्नर रैमजे ने इस इंप्रूवमेंट फंड को स्थापित किया था। साथ ही इसमें से तीन फैक्ट आपको याद होने चाहिए। तराई तराई इंप्रूवमेंट फंड की स्थापना अठारह सौ तिरासी में कमिश्नर रैमजे के द्वारा की गई थी। क्यों की गई थी? तराई भाबर के विकास हेतु। आठवां सवाल, गढ़वाल में वन विभाग की स्थापना कब की गई? तो गढ़वाल में वन विभाग की स्थापना कब की गई? चार ऑप्शन आपके पास है, 1825, 1856, 1868, अठारह सौ उनसत्तर। तो गढ़वाल में वन विभाग की स्थापना की गई साथियों अठारह सौ उनसत्तर में, ऑप्शन नंबर घ इसका सही उत्तर है। अब यह भी मालूम होना चाहिए आपको कि कुमाऊं में वन विभाग की स्थापना कब की गई? तो कुमाऊं में वन विभाग की स्थापना की गई अठारह सौ अड़सठ ईस्वी को। तो यहां से आपको दो फैक्ट मिल गए। अगला है हमारा आठवां सवाल, गढ़वाल, ये तो हो गया गढ़वाल में वन विभाग वाला। नौवां सवाल, कुमाऊं में दास प्रथा खत्म करने का जो श्रेय जाता है किसको जाता है? तो कुमाऊं में दास प्रथा खत्म करने का जो श्रेय जाता है किस कमिश्नर या किसको जाता है, वो आपके पास चार सवाल यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं, लॉर्ड मेयो, रैमजे, इबर्सन और गैवान। तो साथ ही इसमें से सही उत्तर है कुमाऊं में दास प्रथा खत्म करने का जो श्रेय जाता है जॉर्ज गैवान को जाता है, ऑप्शन नंबर घ इसका सही उत्तर है। तो जॉर्ज गैवान को जाता है कुमाऊं में दास प्रथा खत्म करने का श्रेय। दसवां सवाल, विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना कहाँ की गई? चार जनपदों के नाम आपके सम्मुख हैं, बताइएगा इनमें से विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना कहाँ की गई? चमोली, नैनीताल, अल्मोड़ा या चंपावत? तो विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना अल्मोड़ा में की गई। किसने की गई? श्री बोसी सेन ने 1924 में, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। तो बोसी सेन ने, श्री बोसी सेन ने 1924 में अल्मोड़ा में विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना की गई। ग्यारहवां सवाल, डॉक्टर संपूर्णानंद खुली जेल कहां पर स्थित है? यानी किस जगह पर हमारे उत्तराखंड में डॉक्टर संपूर्णानंद खुली जेल स्थित है? क्या सितारगंज में है, हल्द्वानी में, रुद्रपुर में, चंपावत में? सही उत्तर है साथियों डॉक्टर संपूर्णानंद खुली जेल हमारी सितारगंज में। ऑप्शन नंबर क इसका सही उत्तर होगा। बारहवां सवाल, राज्य का पहला वाईफाई जिला कौन बना? साथियों राज्य का पहला वाईफाई जिला सन 2016 में आपको पता होना चाहिए कौन बना। चार जिलों के नाम आपके पास है, अल्मोड़ा, चंपावत, नैनीताल, उधम सिंह नगर। सही उत्तर है साथियों नैनीताल हमारा राज्य का पहला वाईफाई जिला बना 2016 में। तेरहवां सवाल, राज्य में क्षय रोग अस्पताल की स्थापना कब की गई? तो राज्य में क्षय रोग जो अस्पताल है उसकी स्थापना आपको पता होनी चाहिए कब की गई। साथियों उन्नीस सौ तेरह, उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ बीस इसके सही आपके ऑप्शन है। राज्य में क्षय रोग अस्पताल की स्थापना उन्नीस सौ बारह ईस्वी में कहां पर की गई? भवाली में की गई, जो हल्द्वानी का एक शहर है भवाली, वहां पर की गई राज्य में क्षय रोग अस्पताल की स्थापना उन्नीस सौ बारह ईस्वी में। अगला सवाल चौदहवां, एक मुट्ठी बराबर कितने ग्राम होते हैं? मापतौल से सवाल भी रहते हैं। एक मुट्ठी बराबर कितने ग्राम होते हैं? चार ऑप्शन आपके पास है, क ख ग घ। साथ ही इनमें से देखिए बताएगा एक मुट्ठी बराबर कितने ग्राम होते हैं। तो एक मुट्ठी बराबर होते हैं साथियों बासठ दशमलव पांच ग्राम। ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। पंद्रहवां सवाल, हिमालयी पर्यावरण अध्ययन और संरक्षण संस्थान हैस्को, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म कहते हैं, इसकी स्थापना कब की गई? तो हिमालय पर्यावरण अध्ययन और संरक्षण संस्थान हैस्को की स्थापना की गई कब? क ख ग घ आपके पास ऑप्शन है। इसमें से बताएं कि हैस्को की स्थापना कब की गई और किसने की गई, तो हम आपको बताएंगे किसने की गई। साथियों हैस्को की स्थापना 1979 में अनिल जोशी के द्वारा की गई। साथियों तो हैस्को की स्थापना अनिल जोशी के द्वारा की गई, आपको पता होना चाहिए। अगला सवाल सोलहवां, पोंटा आभूषण किस अंग में पहना जाता है? तो पोंटा आभूषण महिलाओं द्वारा किस अंग में पहना जाता है आपको पता होना चाहिए। चार ऑप्शन आपके पास है, तो बताइएगा पोंटा आभूषण किस अंग में पहना जाता है। ऑप्शन नंबर घ इसका सही उत्तर है पैरों में। तो पैरों में पहना जाता है पोंटा नामक आभूषण। सत्रहवां सवाल, रिंगाल का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो बताइए साथियों रिंगाल का वैज्ञानिक नाम क्या है? चार ऑप्शन आपके पास है, क ख ग घ। बताइएगा इसमें से रिंगाल का वैज्ञानिक नाम क्या है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ग, किमोमो किमो किमोनो बमोसा फैल काटा। किमोनो बमोसा फैल काटा रिंगाल का वैज्ञानिक नाम है, ऑप्शन नंबर ग। अठारहवां सवाल, किस पुस्तक में गांधी जी ने कौसानी को भारत का स्विट्जरलैंड कहा था? वह कौन सी पुस्तक है जिसमें गांधी जी ने कौसानी को भारत का स्विट्जरलैंड कहा था? चार पुस्तकों के नाम आपके पास है, हिंद स्वराज, सत्य के मेरे प्रयोग, यंग इंडिया, इनमें से कोई नहीं। साथियों गांधी जी की पुस्तक यंग इंडिया में हमारे कौसानी जो अल्मोड़ा अल्मोड़ा का एक क्षेत्र है, कौसानी उसको भारत का स्विट्जरलैंड कहा था, आपको सबको पता है। तो भारत का स्विट्जरलैंड हम कहते हैं कौसानी को, और गांधी जी ने किस पुस्तक में इसको कौसानी को स्विट्जरलैंड कहा था? यंग इंडिया में। जब हमारे गांधी जी उन्नीस सौ उनतीस में बारह दिन के प्रवास पर अल्मोड़ा रुके हुए थे कौसानी में, तब उनके द्वारा यह पुस्तक लिखी गई थी, आपको पता होना चाहिए। राज्य का वह जनपद जहाँ पे जहां सबसे कम ग्राम पंचायत है, तो सबसे कम ग्राम पंचायत वाला जनपद आपको बताना है। साथियों क ख ग घ आपके पास ऑप्शन है। राज्य का वह जनपद जहां पर सबसे कम कम ग्राम पंचायत है, अधिक वाले भी हम आपको बताएंगे। सबसे कम ग्राम पंचायत वाला जो जनपद हमारा ऑप्शन नंबर क चंपावत जनपद है। साथियों यहाँ पे 313 ग्राम पंचायत है। सबसे अधिक वाला भी पूछ सकता है आपको, तो सबसे अधिक ग्राम पंचायत हमारी पौड़ी जनपद में, जहां पर पंचायत की, तो यहाँ पे कुल ग्राम पंचायत पौड़ी में होंगी एक हजार एक सौ चौहत्तर। तो ग्यारह सौ चौहत्तर जो ग्राम पंचायत है सबसे अधिक कहां पर है? पौड़ी जनपद में। सबसे कम है हमारी चंपावत जनपद में। बीसवां सवाल, लंका नामक स्थान राज्य के किस जनपद पर स्थित है? तो लंका नामक स्थान राज्य के किस जनपद पर स्थित है? चार ऑप्शन आपके पास है, बताइएगा उत्तर। तो लंका नामक स्थान राज्य के उत्तरकाशी नामक जनपद पर स्थित है। ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर हो गया। साथियों आज की आज की वीडियो में फिलहाल आपको 20 प्रश्न हम देंगे, फिर हम इस, इस सीरीज को कंटिन्यू करेंगे। आप लोग को इस सीरीज के पहले के पार्ट देखने हैं, लिंक इन वीडियो डिस्क्रिप्शन में, आप लोग जरूर वॉच करें। एंड नए हो चैनल पे सब्सक्राइब एंड बगल में बेल आइकन ऑन अवश्य करें। डेली आपको सुबह साढ़े आठ बजे इन प्रश्नों को हल जरूर करना है अपने स्तर से, क्योंकि इसमें आपको नए नए सवाल देखने को मिलते हैं। Thank you, God bless you, जय उत्तराखंड, जय देवभूमि।